आ संसार नी सवथी मोटी सवथी कार्मी पीडा छे पोताना जीवता जीवत पुत्र नू अकाड म्रुत्यू अने ए पछी जीवन जीववानी पीडा हा सनातन संस्कृती अने ए पीडा पड़े तो पन ए पीडा नी अंदर ए भक्ती अने ए भक्ती नी शक्ती ना भूले आ कथा छे एवाज विग्न हर्ता गणपती बापा नी ए विग्न हर्ता जे ओलखाना दगडु शेठ ना गणपती तरीके तो जानिये आ चमतकार आ भक्तिनी शक्तिना चमतकार ने आश्रे डोटसो पणावसो वर्ष पहला पूने नगरीनी अंदर दगडु शेठ हलवाई नामना एक हलवाई रहता हाता जेमनी हलवाई नी एटलेके मिठाईनी दुकान हती औने ए मिठाईनी दुकान खुबज जोर शोर्ती चाली रही हती अने ए मिठाईनी दुकानना कारणेज ए श्रीमन्त दगडु शेठ बन्या हता दगडु शेठ अने एमना धर्मपतनी लक्षमी बाई खुबज सारी रिते पोतानु जीवन व्यतित करी रही हता परन्तु काड ने जाने आ न गम्यों एम प्लेग नामनी महाबारी नी अंदर दगडु शेठ दमपती ना एक ना एक पुत्र नो जीव गयो पोताना जीवननु स्वप्न पोताना जीवननी सारी इच्छाओ जाने के पोताना पुत्र साथे काड भर्खी गयो अने आ काड रूपी जीव लेण आगाद जीरवो ए दगडु शेठ दमपती माटे पन जाने जीव लेण साबित थाई रही हतो पन केवाई छे क्या सनातन संस्क्रूती माँ एवा एवा श्रीमंतो थया छे एवा एवा संतो थया छे एवा एवा महर्शियो थया छे जेमने नाकेवड लोकोंने सनातन साथे जीवन जीवता सिखव्यो छे परन्तु अजर अमर एक गणपती बापा जाने चमतकार्थी एक एवाज महर्षी ने मोकल्या के जेमनी पासे दगडु शेट दमपती पोता ने पड़ेला आ काल रूपी आगात मा केम जीवू औने बाकी नो पंध जीवन नो केम कापो ए समझवा माटे गया अने कहवाई छे के जाने स्वयम विग्ण हर्ता गणपती बापा ए महर्षी संतना आउतार मा आविया होई अथ्वा तो ए महर्षी संतना माध्यम थी एवू कहवडावता होई के तमे जे काल रूपी आगात मा नी संतन होवानू दुख भोगवी रहिया छो तमारा एक ना एक चीरन जीवी पुत्र ने जे काल भर्खी गयो छे एवू हजारो दंपतियो जे के पोताना दिकरा दिकरीने गुमावे छे अथ्वा तो जेमना जीवनमा दिकरा के दिकरीनू कोई आवानू एंधानज नथी रेतु एवा नी संतन दंपतियो ने श्रद्दा का जे एमनी भग्तीनी शक्ती का जे एमनी गणपती भगवानमाने असनातनमा आस्ता का जे तमे एक एवा गणपती मंदिरनू निर्माण करो जे आवा हजारो नीस संतान दमपती माटे कि जेवने जीवन मा कोई पन प्रकारनी संतानों आधी व्यादी उपादीव आउती होई जे नीस संतान पनुपन अनुभवी रहिया होई जेमना पुत्र के पुत्री अकाडे मृत्तिव पन पाम्या होई एवा लोकोने जीवन जीवानी शक्ति आपे जीवन जीवानों साचो मार्ग देखाडे तो आवाज आदर्शो साथे आवाज आशिर्वाज साथे केवाई छे के दगडु शेट दमपती है दगडु शेट हलवाई है पूने शहरनी अंदर एक भव्याथी भव्या गणपती बापाना मंदिर अनिर्माण कराविव औने एमा एक चामत कारिक गणपती बापानी मूर्ती प्रस्थापित करी एनी प्राण प्रतिष्टा करी बोलो दगडू शेट गणपती बाप्पा नी जै विगन हर्ता है जे दगडू शेट ने बिजाना विगनो हर्वा माटे दगडू शेट गणपती मंदिर बनावानी प्रेणा आपी तो विगन हर्ता एवा दगडू शेट दमपती ने केम आ आगात मा जीवाडे एम ने पन जाने के पोता ने त्या साक्षाद विगन हर्ता दरीके आविया होई एवी रिते दगडु शेठ दमपती ना जे निसंतान पणानी जे उनफती एम ने पूर्ण करवा माटे एम ने जाने आदेश करियो है एम तो दगडु शेठ हलवाई एम ना बत्री जा गोविन शेठ ने दतक लिदा अने पोता नो वंच वार्षो आगड एम ने धपावा माटे आहवान करियो अने केवाई छे बाप करता बेटा सवाया एवास थया गोविन शेठ हलवाई के जेम ने पोता ना पिता ना आदर शोव उपर चाली ने ना केवल आ मंदिर नो फरी पाचो जिर्णोत दार करावियो एक नवी चमतकारीक मूर्ती पन त्या विराजमान करी अने केवाई छे के पोता नी अतूर्ट श्रद्दा अने ए समाई नी जरूर्यात प्रमाणे के वियायाम अने शारेरिक तंदुरस्ता माटे अखाडावनु निर्मान करावियो अने त्या एक जगोबा अखाडानी अंदर पन गणपती बापानी त्या मूर्ती विराजमान करावी प्रथम मूर्ती आजे पन पूने मा अक्रा मारूती चोक मा विराजमान जे एवी जरिते गोबिंद शेट हलवाई ये जाज जातनी मंदिर माटे सेवा करिया बाद केवाई छे के एमनी त्रीजी पेडी एटले के दगडु शेट हलवाई नी त्रीजी पेडी दत्तात्रे गोविंद शेट हलवाई एमने पन पोताना दादा अने पिताना आदर सोव उपर चाली ने मंदिर ना रख रखाव अने पुन निर्माण मा काई बाकी ना राख्यू एमने पन केवाई छे क्या हाल नी जे दगडु शेट गणपती नी मूर्ती छे गणपती बापानी ये भव्य अती भव्य मूर्ती जे हाल भी आपने दर्शन करीने एनो आशिर्वाद में दत्तात्रे गोविंद शेट हलवाई ये बनावी छे अने त्या पुने शहर मा आजे पन लक्ष्मी रोड जे दगडु शेट ना धर्मपत्नी ना नामे छे अने गोविंद शेट हलवाई चोक ए पन खुबज प्रख्याद छे तो बोलो दगडु शेट गणपती बापानी जे विग्न हर्ता गणपती बापानी जे केवाई चे अनेक चमत कारो थया चे जे बी नी संतान दमपत्यों दगडु शेट गणपती बापानी मानता मानी त्या दर्शन करवा गया चे ते महत्तम खाली हाथे क्यारे पाचा नती फर्या जे बी लोको आदी व्यादी उपादी अने अशान्ती अने जीवनना कंकाश अने कलेती पीडाता होई चे ए फक दगडु शेट गणपती बापानी मानता मनोकामना नेमना दर्शन्थी शान्ती सुख अने सम्रुद्धी प्राप्त करे चे तो आज चमतकारिक दगडु शेट गणपती बापाना जै जै कार आ गणेश चतूर्थी ना पवित्र तेहवारों नी अंदर आपडे ध्यान का दरिये स्मरन करिये गणपती स्तोत्रम गाईये अने जरूर थी आपडे दगडु शेट गणपती बापा जेवा चामतकारिक भगवान ने पूरा अंतह श्रद्धा थी याद करी ने एमना चरणों मा कोटी-कोटी वंदन करी आने कहिए कि आ कड़्यूग नी अंदर तमाम प्रकार नी आधी व्याधी उपादी मा थी अमने तारो गणपती बापा मोर्या मित्रो तमने मारी आ दगडू शेट गणपती बापा नी कथा गमी होई तो आ वीडियो ने जरूर लाइक अने शेयर करजो मारो चेनल सब्सक्राइब करी आ गणेश चतूर्थी ना पावन परवमा मारो भी उत्सा वदारो कमेंड मा कहो के तमने आ कथानो कयो रस्प्रद लागयो अने आगा मी वीडियो नी अंदर कई कथावो कई स्टोरीज सामबढ़वा मांगशो त्यासुदी जग दम्ब